Hello everyone, welcome to Vidya Shri Academy, I hope you are doing well. आज हम डिसकस करने वाले हैं एक बहुत ही महतेपून टॉपिक, भारत तीसरा सबसे प्रदूशत देश बन चुका है और दिल्ली पूरे दुनिया में सबसे प्रदूशत कापिटल है. तो ये बहुत ही सुनने में भी ऐसा लगता है कि यार भारत जैसा देश जो इतनी प्रगती कर रहे हैं हम चाहे वो third biggest economy की बात कर रहे हों या फिर अनेकों पायदानों पर भारत का जो नाम है वो काफी अच्छा है और अगर प्रदूशन की द्रश्टी से हम इतना अच्छा र दुनिया की सबसे प्रदूशत राजधानी बताये गया है और भारत जो है वो पहले नंबर पर तीसरे नंबर पर सबसे प्रदूशत देश बन चुका है 96% आबादी ऐसी है जो दूशत सांस ले रही है और आप जानते हैं कि जब हम एक pure air को inhale नहीं करते हैं जब हम क्या करत हैं जो प्रदूशत oxygen है उसको लेते हैं प्रदूशत गैसों को अंदर घ्रण करते हैं तो हमारे शरीर के अंदर बहुत सारी बीमारिया होती है जिसमें आप अस्थमा बोल सकते हैं या बहुत सारी ऐसी फैपलो से related disease होती है जो की प्रदूशन की वज़ा से होती है तो भार का Swiss Air Quality Monitoring संस्ता है जिसे हम IQ Air के नाम से भी जानते हैं जिसमें दुनिया की सबसे प्रदूशत सहरों की राजधानियों की सूची भी जारी हुई है जिसमें दिल्ली ने सबसे पहला रहिंग हासिल किया है इस संस्ता के मुताबिक दुनिया के सबसे प्रदूशत 50 सहरों में स 40 शहर बस भारत की हैं यह अंकडा इस पर आप नजर डालिए कि 50 दुनिया की प्रदूशत सहरों में 40 शहर जो हैं वो हमारे भारत देश की हैं जिसमें बिहार का बेगू सराय सबसे उपर है अगर आप प्रदूशन का निबन लिखते हैं या भारत में बढ़ता हुआ फुल फॉर्म प्राइम मिनिस्टर नहीं है यहां पर जो पी एम का फुल फॉर्म है वो पार्टिकुलेट मैटर है तो पी एम कितना था टू पॉइंट फाइब था टू पॉइंट फाइब का ओसत एक सो अठारा दिसमलाव नौ था जो की डबलू एचो के स्टेंडर्ड के कोर्डिंग 23 गुना जादा था तो आप देख सकते हैं कि भारत के 130 करोड से जादन लोग यानि 96% आबादी खराब एयर क्वालिटी वाले शहर में रह रही है और रिपोर्ट में विशेश रूप से पी एम 2.5 पर फोकस किया गया है अठातर सो से जादन शहर में सिर्फ पानक खवर में आई हुए हैं